तो अगर दोस्तों के सब्सक्राइब आप लोगों टेक मेकानिक पे तो आज हम लोग बात करने वाले हैं GPU prices की कि बहुत सारी लोग अपना एक system मनाना चाहते है या फिर कोई mining rig मनाना चाहते है और उनको चाहिए GPUs चाहिए उनको एक चाहिए हो या फिर बहुत सारे चाहिए हो तो उनका main concern यही रहता है कि हम कहां से ख़़िदे ओनलाइन या फिर offline क्योंकि बहुत सारी जगे ऐसी है जहां पर GPUs मिलती ही नहीं offline तो उनको ना चाहते हुए भी online थेदना पड़ता और online में बहुत नुकसान है तो आज हम लोग यही बात करेंगे कि क्या आप online थेता चाहिए या offline और उनके prices में कितना difference है तो शुरू करते है तो यहां पर हम GPUs को लेके online और offline prices को compare करेंगे सबसे पहले budget फिर mainstream और फिर high end तो जो budget traffic card हमने लिया है वो है MSI 1050T है 4GB overclock dual fan तो अगर हम उसकी offline prices देखे मतलब cost to cost price तो वो है 13,983 रुपए और वही बगर हम Amazon को उसकी price देखे तो Amazon को उसकी price है 20,800 रुपए मतलब 20,799 रुपए लेकिन एक रुपए वो आपको वापिस नहीं देगा है ना तो यहां पर आपको करीब-करीब 6,817 रुपए का price difference देखने को मिल रहा है मतलब अगर आप online खरीद होगे तो आपको 6,817 रुपए extra पे करने पड़ेंगे जो की बिल्कुल बेकार है तो आपको सिर्फ GTX 1050 Ti में ही 6,817 रुपए का price difference देखने को मिल रहा है तो अगर आपको बजट PC बनाना चाहरे हो जिसमें आप यह graphic card लगाना चाहो तो उसमें आपको बिना फाल्तू में 6,000 रुपए add करने पड़ जाएंगे तो जो हमने mainstream graphics card लिया है वो है MSI GTX 1060 3GB Dual Fan और इसकी जो cost to cost per price है वो है 16,990 रुपए और जो Amazon rare price है वो है 26,850 रुपए और यहाँ जो आपको price difference देखने को मिलेगा वो मिलेगा 9,860 रुपए का जो की बहुत ज़ादा यार almost 10,000 रुपए होगा है और जो अगली category है वो है high-end graphics card जिसमें मैंने लिया है Zotac 1080 Ti 11GB जिसकी offline price है 56,990 रुपए और जो Amazon पे सबसे सस्ता GTX 1080 Ti है उसकी price है 76,990 रुपए मतलब 76,999 मतलब almost 77,000 रुपए और यहाँ पे जो price difference है वो है 20,000 रुपए का मतलब यार 20,000 रुपए 20,000 रुपए में आपका एक बड़िया CPU आ सकता है आपकी RAM आ सकती है 16GB वो भी RGB तो यार इस वीडियो का इस वीडियो का conclusion तो आप संबची गए होगे कि आपको अगर बढ़िया value चाहिए अपने पैसों की तो प्लीज offline करीदो तो यह सब जो आपको मिलेगी दिल्ली में वो भी नहरू प्लेस में और अगर में more specifically बात करूँ तो cost to cost पर वालों की prices fix है तो अगर मालों अभी price में कुस्ट्यूशन हुआ हो तो वो change नहीं करेंगे लेकिन यह जो मैंने आपको prices बताए यह उनहीं की list के हिसाब से जो की publish की थी उन्होंन पर ना जा पाएं या फिर किसी कारण से ना जा पाएं तो बाखी दूसरे stores भी है इंटरनेट पे जिनसे आप खरी सकते हो काफी कम prices में मतलब काफी effective prices जैसे की MD computers है और भी बहुत सारे stores है जो की Amazon से काफी सही price देंगे आपको PC parts पे तो अगर आपको अपने पैसों की delivery charges भी देने पड़ेंगे और अगर आपने global store से मंगाया तो import fees वगया और पता नी क्या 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 लपड होते हैं तो बेदी मानलो तो online को avoid करो जहां तक हो सके हैं और अगर मानलो आपने online से मंगाया कोई graphic card है ना global store से तो उसकी warranty इंडिया में होगी भी नी तो ये account नुकसा तो अगर आपको इसी तरीके price comparison पसंद है जिसमें आपके पैसे बस सकते हैं प्लीज हमारे पैसे बचाओ तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करो ताकि मुझे पता चल सके हैं और अगर आप मुझे पहली बहुत तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्राइब करो तब तक आप मु बड़ आप